Welcome to Examopedia Plus, where exam phobia ends. जाग जाओ दोस्त, अब सोने का वक्त नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेशंस हमारे चैनल पे आ रहे हैं। अब वक्त नहीं है कि आप आराम फरमा लो। दोस्त, जब भी सेशन लाइव आ रहा होता है या प्रीमियर हो रहा होता है, उसी समय पर कोशिश किया करो सेशन को देखने की। रीजन क्या है, अगर आप बैकअप तैयार करते रहोगे अपना कि भैया आज की वीडियो कल देखेंगे, कल की वीडियो परसों देखेंगे, तो इकट्ठा हो जाएगा बहुत सारा सामान आपके पास और वो आप देख नहीं पाओगे और अपने नुकसान कर बैठोगे, क्योंकि हर वीडियो में बहुत सारी छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको बताता हूं या फिर संचित सर आपको बताते हैं। तो कोशिश ये किया करो जब भी सेशन लाइव हो रहा हो या प्रीमियर हो रहा हो तभी उस सेशन को देखा करिए, ठीक है। हमने कल Strategy Video डिस्कस करी थी, आरआरबी 2020 का complete strategy, complete study plan. नहीं देखा है तो देख लेना, आलस्य मत करना। वहां पे मैंने बताया था आपको कि भैया हम एक क्रैश कोर्स लेके आ रहे हैं, रीजनिंग का एक कंप्लीट क्रैश कोर्स जो स्टार्ट हो रहा है। कब से कब से स्टार्ट हो रहा है? 13 जुलाई 2020 से 12:30 बजे। डेट और टाइम, यहां डेट है या टाइम है, नोट कर लेना, इसको भूलना मत। अब दोस्त एक बार शेड्यूल डिस्कस कर लेते हैं। 12:30 बजे आती है रीजनिंग के मिसलेनियस सीरीज और 6 बजे आती है पजल जो इस समय चल रही है, और जो जीएस की वीडियोस आती हैं वो आती हैं 10:15 बजे। इस समय मॉडर्न हिस्ट्री का एरा चल रहा है। जीए की वीडियोस भी आपको मिलती रहती हैं, जैसे कि आज आपको कुछ ना कुछ वीडियोस मिली होंगी। अब बात करते हैं भैया इंपॉर्टेंट पजल का क्वेश्चंस आ गए हैं, 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट पजल्स, और ये है आपके सामने एक छोटू सा क्वेश्चन। क्वेश्चन देख के मजा आया नहीं आया ना, लेकिन करोगे जब तब मजा आएगा, क्योंकि मैंने 3 मिनट का टाइमर रखा है और 3 मिनट का टाइमर ऐसे ही नहीं रख दिया। ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा सा मजेदार है, थोड़ा सा आपको चकमा देगा। आसान है लेकिन ट्रिकी है, करने की कोशिश करो फटाफट से, मजेदार क्वेश्चन है, जल्दी।
जिनका भी हो गया है अपने आंसर्स बताइए कमेंट सेक्शन में। दोस्त ये डन वगैरह मत लिखा करो, डन हो गया है, डन हो गया है, आप आंसर बताओ। किसी भी एक इंसान को पकड़ो, यहाँ पे पीपल है ना, तो एक इंसान को पकड़ो, फॉर एन एग्जाम्पल पी को पकड़ लिया और क्लॉकवाइज पूरा अरेंजमेंट बता दो, आंसर बताया करो। चलो भाई टाइमर हो गया है खत्म, करते हैं इसका सोल्यूशन। ठीक है, आपके सामने क्वेश्चन आ गया है, आठ पर्सन्स हैं P Q R S T U V W, sitting around a circular table and facing towards the centre. तो ये हमने एक सर्कल ले लिया और यहां पे हम बिठा देंगे सभी को फेसिंग टुवर्ड्स the centre. ठीक है, तो आठ पर्सन्स की सिटिंग कर लेते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। ठीक है, आठ लोगों की सिटिंग हो गई। फिर लिखा है T sits second to the right of R, तो आर के राइट में टी आ जाएगा। ठीक है, Q and S are opposite to each others, मतलब क्यू और एस आमने सामने होंगे, क्यू के सामने एस या एस के सामने क्यू होगा। Only two person sit between P and U, तो पी और यू के बीच में दो लोग हैं। V sit third to the left of S, तो एस के लेफ्ट में वी है।
थर्ड नंबर पे, मतलब दो का गैप है। W neither sit opposite to P nor is an immediate neighbour of T। तो मतलब कि W ना तो T का ऑपोजिट, सॉरी P के ऑपोजिट है और ना ही वो T का नेबर है, मतलब कि T के आजू बाजू में नहीं आएगा। कौन? W। बात क्लियर है? इतनी छोटी सी इंफॉर्मेशन थी हमने रख ली, लेकिन जितनी छोटी इंफॉर्मेशन होती है उतनी ही तकलीफ दे के जाती है, क्योंकि बातें बहुत कम बताता है ना क्वेश्चन वाला, तो हमें बातें कम पता चली। अब हम जब बातें कम पता चली हैं तो हमें खुद का दिमाग लगाना पड़ेगा और वो लगाना बड़ा कठिन पड़ जाता है कभी कभी। अब देखते हैं भैया क्या करें, कहां से शुरू करें। तो मुझे कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है कि S दो जगह आ रहा है, QS भी है, एक एक हिंट मेरे पास QS है और एक है VS। तो ये दो हिंट हैं S से रिलेटेड, तो क्यों ना मैं S को पिक करूं। अब मुझे बताओ अगर Q और S आमने सामने हैं तो कहां पॉसिबल है? क्या यहां पे पॉसिबल है? हां है। क्या यहां पे पॉसिबल है? हां है। क्या इसके अलावा कहीं पॉसिबल है Q और S? कहीं पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो मतलब मेरे पास ये चार जगह बन गई हैं जहां मैं S या फिर Q को रख सकता हूं। अब मुझे यह फाइनल करना है कि S को इन चारों जगहों में से कहां रखा जाए। तो दोस्त इस वाली कंडीशन से फाइनलाइज हो जाएगा कि S कहां कहां आ सकता है। एक बार चेक करो, S अगर यहां रखते हैं तो क्या लेफ्ट साइड में तीसरे नंबर पे V आएगा? हां आ जाएगा। अभी हम सिर्फ चेक कर रहे हैं। S अगर यहां रखें तो क्या तीसरे नंबर पे V आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। S अगर यहां रखें तो क्या तीसरे नंबर पे V आ पाएगा? नहीं आ पाएगा, तो यहां पे S नहीं आएगा। S अगर यहां रखें तो क्या तीसरे नंबर पे V आ पाएगा? नहीं आ पाएगा। मतलब कि हमारे पास दो जगहें बन गई, किसके लिए? S के लिए। एक बार S को यहां रखते हैं और एक और पॉसिबिलिटी ले लेते हैं जहां पे हम S को दूसरी साइड पे रख देंगे। ठीक है, चलो, तो R यहां पे है, T यहां पे है, S यहां हो जाएगा, दो तीन छोड़ के, मतलब तीसरी जगह पर V और यहां तीसरी जगह पर V। S के सामने है Q, तो S के सामने हो गया Q। इतना फाइनल हो गया। अब लिखा है दोस्त P दो छोड़ के U है और P के सामने W नहीं है और W जो है वो T का पड़ोसी नहीं है। अच्छा, W इस वाले केस में यहां नहीं आएगा और W इस वाले केस में यहां नहीं आएगा। अभी हम W को देख रहे हैं कहां कहां रख सकते हैं।
अच्छा अब बात समझना, अगर W यहां नहीं आएगा तो इन्हीं दोनों जगहों में से कहीं आएगा। क्या W यहां आ सकता है? इस जगह पर बताओ क्या W यहां आ सकता है? मैं कहूंगा नहीं आ सकता, सॉरी W यहां नहीं, सॉरी W क्या यहां आ सकता है? यहां पे मैं कहूंगा नहीं, W यहां नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि मुझे W के सामने चाहिए P, तो W के W कहीं भी रखूं उसके सामने वाली जगह खाली होनी चाहिए, तो W यहां पे नहीं आएगा, W यहां भी नहीं आएगा, तो W भैया यहां फाइनल हो जाएगा। इसके सामने P हो जाएगा, P, और इसके इधर क्या हो जाएगा, यहां पे कौन सा बचा, V नहीं, V नहीं, U बचा है, U बचा है, U यहां पे आ गया। अब इस वाले केस को एक बार देख लेते हैं। देखो दोस्त, W यहां नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, W क्या यहां आ पाएगा? हां, यहां आ सकता है। W के सामने, W के सामने P हो जाएगा, हां P हो जाएगा। बचा हुआ U हो जाएगा, हां हो जाएगा। ठीक, चलो मेरे पास दोनों तो कंडीशन आ गई, मैं किसको सही मानूं? तो ये वाली कंडीशन को उठाओ, ये सब कुछ तय कर देगा। P और U में दो का गैप होना चाहिए। इस वाली कंडीशन में देखो क्या P और U में दो का गैप है? P और U में दो का गैप नहीं है, ये गलत। P और U में दो का गैप हो गया, मतलब कि ये सही। यहां पे U है ना कि V, तो ये वाला आपका सही हो गया, ये वाला आपका गलत हो गया। बात समझ में आई? क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना था वो समझा। छोटा सा क्वेश्चन था लेकिन तकलीफ देके जाएगा। अगर हमने ये क्वेश्चन में एग्जाम में जल्दबाजी करी और अपने प्रॉपर दिमाग का इस्तेमाल नहीं किया तो ये क्वेश्चन तकलीफ देगा। आपने संतुलित रखना अपना दिमाग, और इसका सॉल्यूशन यहां पे है। बात क्लियर है? चलो अब अगला सॉल्यूशन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर 41। 3 मिनट का टाइमर शुरू है, जल्दी से करो, जल्दी से फास्ट।
इस वाले क्वेश्चन में कहीं कहीं पे नाम में मिस्टेक हो सकती है। जैसे यहां पे मुझे दिखाई दे रहा है स्वीटी के बारे में बात हुई तो यहां मीठे लिख दिया है, तो स्वीटी के बारे में बात हुई है वहां पे, मीठे के बारे में नहीं, ठीक है। कुछ कुछ जगहों पे हो सकता है इन्होंने नाम, क्योंकि ट्रांसलेटर होता है, ट्रांसलेटर में थोड़ा सा गड़बड़ी कभी कभी हो जाती है। जहां भी कंफ्यूजन लगे हिंदी में वहां तुरंत से इंग्लिश में एक बार देख लेना, इतना तो इंग्लिश आती होगी कि पढ़ लोगे, ठीक है। कॉर्नर्स पे कौन कौन बैठा होगा फटाफट से बताओ। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कॉर्नर्स बताओ कौन कौन बैठे हैं कॉर्नर्स पे, जल्दी बताइए। चलो भाई टाइमर हो गया है समाप्त, हमारे सामने है क्वेश्चन, अब हम करेंगे इसका सॉल्यूशन। आठ पर्सन है, Sweety, Siri, Gopi, Kapil, Sonu, Ansh, Ravi and Shobhita are sitting in a square table such that four are sitting at the corners and remaining four are on the edges of the table. अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि अभी तक मैंने IN-OUT नहीं कराया था Square में, तो IN-OUT लेके आया हूं आज। The people who are sitting at corners are facing inside while others are facing outside. Only one person is sitting between. अच्छा, यहां तक कहानी शुरू हो गई, यहां से एक बार इसकी पॉसिबिलिटी ले लेते हैं। ये आपके सामने आ गई पॉसिबिलिटी, मतलब पॉसिबिलिटी नहीं, इसका डायग्राम। अब लेंगे only one person is sitting between Ravi and Kapil who is facing outside. तो कौन देख रहा है आउटसाइड दोस्त? कपिल देख रहा है आउटसाइड, और आउटसाइड मतलब कि कपिल यहां पे होगा। हमने ऐसी कहीं पे भी कपिल को रख लिया, और कपिल और किसमें, रवि में एक का गैप है। मुझे नहीं पता कि रवि किस साइड में है कपिल के, इस साइड में या फिर इस साइड में। तो अभी मैं कुछ नहीं बनाऊंगा, आगे का क्वेश्चन पढ़ूंगा। आगे लिखा है Ansh and Sonu are opposite to each other. Ansh और सोनू ऑपोजिट्स हैं, but Siri is the neighbour of Ansh. तो अंश के नेबर में कौन आएगा? आएगा सीरी। ठीक है, इस तरीके से ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन। फिर लिखा है Kapil is sitting two places away to the right of Sweety. अब देखो, Kapil is sitting two places right of away to the right of Sweety who is not near Ansh. ठीक है, स्वीटी कहीं पे होगी, उसके राइट में कपिल कहां पे है? सेकंड नंबर पे बैठा है। और एक और चीज लिखी है, who is not sitting near Ansh, मतलब Sweety is not near Ansh, मतलब स्वीटी अंश स्वीटी इस तरीके से नहीं होगा कि अंश के नेबर में स्वीटी नहीं होनी चाहिए। और ये हमारे सामने एक इंफॉर्मेशन आ गई है। बात इतना क्लियर है? ठीक है, अब आगे की इंफॉर्मेशन देखते हैं। Gopi who is not sitting opposite to Siri, मतलब गोपी सीरी ऑपोजिट नहीं है, is sitting second to the left of the one. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। कौन सिटिंग है? Gopi is sitting second to the left of the one who is an immediate right of Sweety. तो स्वीटी ध्यान से देखना, स्वीटी के राइट में जो इमीडिएट बंदा है उसके लेफ्ट में सेकंड नंबर पे कौन है? गोपी है। बात इतना क्लियर है? इतनी बात क्लियर है ना दोस्त? ठीक है, दिखाई दे रहा है यहां पे स्वीटी के जो राइट में है उसके सेकंड लेफ्ट में गोपी है। ठीक, चलो अब इतनी सारी इंफॉर्मेशन थी, हमने लिख ली है, कुछ भी फाइनल नहीं है, कहां से शुरू करें कुछ समझ नहीं आ रहा, कैसे करें एक बार देखते हैं। देखो कपिल यहां पे भी है और कपिल यहां पे भी है, और कपिल और रवि में एक का गैप है और कपिल और स्वीटी में भी एक का गैप है। तो मुझे पता चल गया कि कपिल किस साइड होगा, स्वीटी किस साइड होगी। कैसे? क्योंकि स्वीटी की डायरेक्शन पता चल गई। अगर मैं कपिल से स्वीटी को इधर रखता हूं तो स्वीटी के राइट में कपिल होना चाहिए और स्वीटी के राइट में कपिल हो जाएगा। तो फाइनल क्या हुआ, रवि यहां आएगा, तभी तो स्वीटी के राइट में कपिल होगा ना, ठीक है। अच्छा स्वीटी आ गया, तो स्वीटी के राइट में जो बंदा है इमीडिएट, इसके लेफ्ट में दूसरे नंबर पे कौन है? गोपी है, तो ये गोपी फाइनल हो गया, ठीक है। अच्छा जो जो होती जा रही इंफॉर्मेशन उसको हटा दे, थोड़ा सा स्पेस हमारे पास बच जाएगा, ठीक। हमने इस वाली इंफॉर्मेशन को भी बिठा दिया कि स्वीटी के जो राइट में है इमीडिएट, इसके लेफ्ट में गोपी है दूसरे नंबर पे, तो हमने इस वाली इंफॉर्मेशन को भी यूज कर लिया। अब हमारे पास बाकी की इंफॉर्मेशन है वो देख लेते हैं। बात समझना दोस्त, गोपी के सामने सीरी नहीं आएगा, हां तो यहां पे सीरी नहीं आएगा, ठीक। अच्छा सीरी क्या यहां पे, कहां पे सीरी क्या यहां पे आ सकता है? नहीं, यहां पे सीरी क्या यहां पे आ सकता है? बताओ कैसे नहीं आ सकता। देखो इस इंफॉर्मेशन को देखना, सीरी के पड़ोस में अंश होना चाहिए। अगर सीरी को यहां रखा तो अंश की पोजीशन यही होगी, और अंश के सामने चाहिए सोनू, तो अंश के सामने सोनू नहीं आ पाएगा, इसीलिए सीरी की पोजीशन यहां भी नहीं, यहां भी नहीं। क्या सीरी यहां आ पाएगा? नहीं, आजू बाजू अंश नहीं बैठ पाएगा। तो सीरी की कौन सी जगह बची? सीरी की एक ही जगह बची, वो है यहां पे, ठीक है। सीरी की एक ही जगह बची यहां पे। अच्छा अब अंश इसका पड़ोसी है तो अंश यहां पे आ जाएगा? नहीं, क्योंकि सामने मुझे चाहिए सोनू, तो सामने सोनू के लिए अंश यहां पे, सोनू यहां पे, और बचा हुआ एक व्यक्ति कौन सा होगा? गोपी, कपिल, अंश, सोनू, रवि हो गया, रवि, शोभिता, शोभिता यहां पे आ जाएगी। ये आपका एक कंप्लीट अरेंजमेंट बन गया। आपने इस तरीके से इसका final arrangement without any possibility बना लिया। बात क्लियर हुई? अगर हुई तो भैया वीडियो को करो लाइक। ये है आपके सामने फाइनल अरेंजमेंट, इसका फाइनल अरेंजमेंट सामने है।
आज के लिए भैया इतना ही रखेंगे, मिलेंगे कल फिर से धमाकेदार क्वेश्चंस के साथ। तब तक सिलॉगिज्म की सारी वीडियोस देख लेना, plus Strategy Video भी देख लेना, क्योंकि क्रैश कोर्स लेके आ रहा हूं, उस स्ट्रैटेजी को फॉलो करिए भैया। 45 मिनट का मॉक लगाइए, टारगेट जो आए उसको, जो नंबर्स आए उसको टारगेट बनाइए, फिर उसको 42 मिनट में कवर करिए। ये चीज करते रहिए निरंतर, आपको स्पीड में इंक्रीज मिलेगा। मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thank you very much.